नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर किशोर घिल्डियाल एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने इस एस्ट्रो चैनल में, जिसका नाम है KISHOR ASTROLOGY। हमने अपनी पिछली वीडियो में राशि और लगन का अंतर बताने का प्रयास किया था, जिसे आप सभी ने काफी सराहा। इसी से आधार लेते हुए हम आगे आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं कि जन्म पत्री क्या होती है अथवा कुंडली क्या होती है। हमारे बहुत से पाठक ये जानना चाह रहे थे कि जन्म पत्री या कुंडली का अक्सर जिक्र होता रहता है, ये क्या होती है। तो ये मैं आपको बता दूँ, जब भी कोई जातक स्त्री अथवा पुरुष इस धरती पे जन्म लेता है तो उस समय जो ब्रह्मांड में ग्रह गोचर कर रहे होते हैं उनकी जन्मकालीन स्थिति को हम लोग एक फोटो फ्रेम के तहत रख लेते हैं, यानी फोटो के रूप में उस ग्रह समय की स्थिति को उतार लिया जाता है। जिस समय जातक का जन्म हुआ होता है उसको जन्म पत्रिका या जन्म कुंडली कहा जाता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, एक समय पर धरती पर कई सारे जातक पैदा होते हैं और अलग-अलग देशों में भी जातक पैदा होते हैं, तो सबकी कुंडली क्या एक जैसी होती है या उनका फलित एक जैसा होता है, ये एक बहुत बड़ा विषय हो जाता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जो हमारे प्राचीन ऋषि मुनि हैं उन्होंने ये बताने का प्रयास किया है कि समय, काल और पात्र के अनुसार जन्म पत्रिका का आंकलन या विश्लेषण किया जाना चाहिए। बहुत अच्छे अच्छे ज्योतिषी इस विषय पर अपने अपने अलग अलग राय रखते हैं, लेकिन मैं आपको सीधी और सपाट बात बता रहा हूं, समय, काल और पात्र अनुसार ही फलित विश्लेषण कुंडली द्वारा किए जा सकते हैं। जन्म पत्रिका में एक समय में कई बालक पैदा जब होते हैं, कुंडली लगभग सेम होती है। खासतौर से जैसे अगर हम ट्विंस या जुड़वा बच्चों की कुंडली देखें, वो भी एक जैसी ही होती है और एक समान ही होती है, बावजूद उनके फलित में बहुत सारा फर्क या डिफरेंस आ जाता है। अब जब जन्म पत्रिका आपके सामने आ जाती है, यानी वह समय जब जातक पैदा हुआ है, उस समय की स्थिति के अनुसार जो ग्रह गोचर ब्रह्मांड में कर रहे थे उनकी फोटो आपके सामने आ गई है। कौन सी राशि में कौन सा ग्रह था, उसके अनुसार उसके जन्म में, जन्म के समय के बाद जब जैसे जैसे वो जीवन आगे बढ़ाएगा उसकी दशाएँ आएँगी, दशा अनुसार उसको उस ग्रह से संबंधित फलों की प्राप्ति होगी। यहाँ मैं आपको अवश्य बता दूँ कि जो भी ग्रह गोचर कुंडली में आते हैं वो हिंदू शास्त्र के अनुसार माना जाता है कि जातक के पिछले जन्मों के कर्मों के द्वारा निर्धारित होते हैं कि वो धरती पर किस जगह किस समय पर पैदा होगा। ये ध्यान रखिएगा दोस्तों कि ऐसा एक समय पर कई जातकों के साथ होता है। कोई जातक अगर अमेरिका में पैदा होता है एक विशेष समय पर और उसी समय पर अगर एक बच्चा भारतवर्ष में पैदा होता है तो दोनों की जन्मकालीन स्थिति के अनुसार कुंडली तो एक ही होगी, लेकिन दोनों का भविष्य समय, काल और पात्र के अनुसार बिल्कुल ही अलग हो जाएगा। बहुत से लोग इसमें भ्रम पाल के रखते हैं कि जब एक ही समय पर एक ही कुंडली है और कई जातक पैदा हुए हैं तो सबका भविष्य एक जैसा होना चाहिए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि यहाँ पर ये अवश्य ध्यान रखें कि जातक ने जो पिछले कर्म किए हैं उसके अनुसार उसको समय, काल, देश और पात्र के अनुसार धरती पर भेजा जाता है।
क्योंकि हम सब जानते हैं कि सूर्य स्थिर रहता है और पृथ्वी उसके चारों तरफ़ चक्कर लगाती है तो जिस समय जातक का जन्म होता है, वहाँ जब धरती घूम रही होती है तो वहाँ से सूर्य जिस राशि में दिखाई दे रहा होता है, उसको हम उसकी सूर्य की राशि मान लेते हैं, जिससे एक माह तक सूर्य का गोचर उसी राशि में रहने के कारण एक महीने में बहुत सारे बच्चों का जन्म हो जाता है, जिसको पाश्चात्य जगत में हम मानते हैं, सोलर के द्वारा, यानी सूर्य एनर्जी के द्वारा उसको देखा जाता है। परंतु हमारा भारतीय ज्योतिष बहुत विशाल रहा है। इसमें हम चंद्रमा को महत्व देते हैं। चंद्रमा जो है सवा दो दिन में, जैसा कि आप सब जानते हैं, आकाश में भ्रमण कर लेता है और क्योंकि सवा दो दिन कंपेयर टू सूर्य के गोचर के कम पड़ते हैं तो हम लोग ज़्यादा एक्यूरेट हो जाते हैं। यानी भारतीय ज्योतिष इस ज्योतिष विद्या में थोड़ा सा ज़्यादा एक्यूरेट साबित होता है या फलित उसके विशेष रूप से सही साबित हो जाते हैं। और उससे भी थोड़ा और आगे हम जाएँ तो प्रत्येक लगभग दो घंटे के आसपास लगन अथवा वो हिस्सा जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि शरीर का वह हिस्सा जब वो जन्म के समय पूर्व दिशा में उदित हो रहा था, उससे शरीर का वो हिस्सा जन्म लेता है जिसको हम लगन बोलते हैं, और वो दो दिन, दो घंटे के लगभग घूम जाता है। तो हम और ज़्यादा उसके करीब चले जाते हैं कि इस दो घंटे में जितने बालक पैदा हुए हैं तो उनका फलित करना हमें और भी आसान हो जाता है। अब यहाँ मैं आपको बता दूँ कि जातक अगर सुबह सुबह जन्म लेता है तो साधारणतः उसके लगन में सूर्य होता है, और यदि दोपहर के समय जन्म होता है तो वो दसवें घर में सूर्य होता है, और शाम के वक्त जन्म होने पर सातवें घर में सूर्य होता है, और अगर मध्य रात्रि के समय जन्म होता है तो उसकी पत्रिका में चौथे भाव में सूर्य होता है। ये एक साधारण सा एक शोध कह सकते हैं जिसको हम देखते हैं, कुंडली में देखते ही हम ये पता लगा सकते हैं कि जातक का जन्म सुबह अथवा शाम अथवा रात को हुआ है। अब इसी के आधार पर जो ग्रह उस पत्रिका में छप गए हैं, उन ग्रहों की जब दशाएँ आती हैं तो जातक को उन ग्रहों के फल मिलने लगते हैं। यदि वह ग्रह अच्छी अवस्था में होंगे तो अच्छे फल देंगे, बुरी अवस्था में होंगे, पीड़ित अवस्था में होंगे, निर्बल होंगे तो उसी अनुसार वो अपना फल देने का प्रयास करेंगे। यहाँ मैं आपको एक बात और बता दूँ दर्शकों कि आप निर्धारित करवा कर क्या लाए हैं वो कथनी है, परंतु आप अपने कर्मों के द्वारा इन ग्रहों को अच्छा या बुरा कैसे हैंडल करते हैं धरती पर आकर, ये आपकी करनी पर डिपेंड करेगा। इसीलिए कर्म को प्रधानता दी गई है। भाग्य तो लिखा जा चुका है, परंतु उसको अपने कर्मों के द्वारा बदला जा सकता है। तो दोस्तों, ये था जन्म पत्रिका का बताने का तरीका कि जन्म पत्रिका क्या होती है और जन्म पत्रिका से हम किस प्रकार से फलित कर लेते हैं। यहाँ मैं आपको अवश्य बता दूँ कि प्रत्येक ज्योतिषी का या दैवज्ञ का फलित अलग अलग हो सकता है, क्योंकि वो डिफरेंट कॉलेज ऑफ स्कूल से पढ़ा हुआ हिसाब किताब है, जहाँ से वो पढ़े हैं उसी हिसाब से वो फलित करेंगे। जैसे कोई साउथ इंडिया का पढ़ा हुआ है तो वो उसके अकॉर्डिंग फल करेगा, कोई नाड़ी विद्या से पढ़ा है वो उसके अकॉर्डिंग फल करेगा, कोई लाल किताब के द्वारा फल करेगा, परंतु ये इनके इन प्रकरण फलित लगभग समान होने चाहिए, जिससे इसमें हमें पता लगता है कि जातक का मूवमेंट किस दिशा में या किस क्षेत्र में वो ज्यादा कामयाब होगा, कैसे काम करेगा। तो दोस्तों, ये मेरा एक छोटा सा प्रयास था जो आपको जन्म पत्रिका क्या होती है इसके विषय में जानकारी दे रहा था। आपने हमें सुना, हमारा पिछला वीडियो आपने बहुत लाइक किया। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लग रही हो और आप हमसे क्या अपेक्षाएं रखते हैं, क्या जानना चाहते हैं, तो हमें कमेंट बॉक्स पर अवश्य लिखें। हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस पर कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जितने ज़्यादा आपके कमेंट्स हमारे पास आएंगे हम उसके अनुसार ही नए नए वीडियोस बनाने का प्रयास करेंगे। आपने हमें सुना, आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार।